छत्तीसगढ़ के JANJGIR-CHAMPA जिले में एक दंपति की तीन दिन पुरानी लाश मिलने से सनसनीखेज मामला सामने आया है। घटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने मामला दर्ज कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। हालाँकि मौत के कारणों का अभी तक खुलासा नहीं हो पाया है। दरअसल मामला JANJGIR-CHAMPA जिले के बलौदा पुलिस थाने क्षेत्र का है, जहाँ लेवई नवापारा गाँव में घर के अंदर से पैंसठ वर्षीय बुजुर्ग रघुवर और उनकी तीसरी पत्नी रुक्मणी की तीन दिन पुरानी लाश मिली है। घटना का खुलासा समय हुआ जब रघुवर के मकान से बदबू आने पर ग्रामीणों ने खिड़की से देखा तो दंपति की लाश खटिया पर पड़ी हुई थी। ग्रामीणों ने घटना की जानकारी तत्काल पुलिस को दी। वहीं मौके पर पहुँची पुलिस ने पंचनामा बनाकर दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए रवाना कर दिया। फिलहाल दंपति की मौत कैसे हुई इसका खुलासा नहीं हुआ है। वहीं पुलिस भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई निश्चित करेगी। बताया जा रहा है कि मृतक दंपति के घर का दरवाजा बंद था और जिस हालत में लाश मिली है इससे हत्या की आशंका जताई जा रही है। फिलहाल पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। जल्द ही मौत के कारणों का खुलासा किया जाएगा।
ये मौके का मुआयना करने पर पता चला कि जो पति पत्नी पैंसठ साल का जो वृद्ध है और उसकी पत्नी दोनों खाट में सोए हुए अवस्था में मिले हैं और वो दोनों मृत अवस्था में मिले हैं। किसी प्रकार का घटनास्थल में कोई कोई छेड़छाड़ या किसी प्रकार का संघर्ष के निशान नहीं नहीं मिले हैं और घर का जो सांकल है वो बाहर से बंद था और मौके पर पंचनामा कार्रवाई की गई है। दोनों को पीएम के लिए रवाना किया गया है और पीएम रिपोर्ट बाद जो भी जांच में तथ्य आएंगे उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh।